हलो दोस्तो स्वागत है आपका अर्विन देश्टरी सेंडर मैं आपका साथ ही अर्विन कुमार कैसे हो आप लोग उमीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो कैसे चल लिए आप कैस्टरी कमेंट बक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको एक ताजा ख़बर देदे कि आपको सीटेट का एक्जाम डेट जो आप लोग इंतिजार कर रहे थे कि जनवरी माह में होगा लेकिन दिसंबर से जनवरी तक लेकिन उसको एक्जाम को टाल दिया गया है आगे के लिए टाल दिया गया है बड़ी ख़बर हम आपको बता दे तो इससे पहले आप आपका एकजाम डेट कबसे होगा दिसंबर में होगा या नहीं होगा आगे हम वीडियो में आप 5 चर्षा करेंगे वीडियो का स्कृप मत करिये गये और पूरी जनकारी लिए और दोस्तों को जनकारी निस tenían से में चलिए इस पोस्ट के माद्यम से हम आपको जनकारी मिलने जा रही है कि क्या दिसंबर में एक्जाम होने जा रहा है या केंद्रिये माद्यमिक सिक्षा बोट की तरफ से अब क्या जनवरी माह में एक्जाम कराया जाएगा पूरी डेटेल के जनकारी हम इस पोस्ट के मादेम से आपको बता देते हैं और आपको क्या मिला है सिटेट से नोटिफिकेशन मिला है या सही है गलत हम आपको बता देते हैं चलिए इस साल आप जानने हैं कि अधिक संख्या में यानि 30 लाग के लगभग विदार थी आवेदन किये हुए हैं 30 से 35 लाग के बीच आवेदन की संख्या है इस संख्या में मात अधिक होने की वज़ा से CBAC ने थोड़ा टाइम लग सकता है जैसे 30 लाग से अधिक है इसलिए या थोड़ा से टाइम लग सकता है बता दे कि आपको नोटिफिकेशन में कहा गया था कि दिसंबर से जन्वारी मा के माध्यम से एक्जाम कराया जागा CBAC ने एक्जाम तीती की घोसना नहीं की थी किस तारिक से एक्जाम की शुरूयात होगी लेकिन लेकिन जनकारी निकल कर आ रहा है कि क्या भ्यार थी हो कि संख्या अधिक होने के वज़़ा से एक्जाम दिसंबर की वज़ाय जन्वारी माह में शुरू हो सकता है दिसंबर से जनवरी माह के बिच दिसंबर की बजाए जनवरी माह में होगी समझ लिजे आपका एक्जाम दिसंबर में नहीं होने जा रहा है जनवरी माह में आपका होगा ठीक है तो फिलाल इतना ही कैसी लगे खबर अच्छा लगा तो सेयर कर दीजे फिलाल इतना ही नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं धन्यवाद